खरगोश एक बहुत ही प्यारा जानवर है जो दिखने में बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लगते हैं। ये खूबसूरत होने के साथ साथ कोई भी इंसान का दिल आसानी से जीत लेते हैं और दिल जीतने की वजह से ये आसानी से इंसानों के साथ घुल मिल जाते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं खरगोश के लाइफ साइकिल के बारे में, साथ ही इनके बारे में कुछ रोचक तथ्यों को जानने की कोशिश करेंगे। और दोस्तों, खरगोश की लंबाई की बात की जाए तो 40 सेंटीमीटर से लेकर 50 सेंटीमीटर तक होते हैं। और खरगोश की वेट के बारे में बात करें तो 2 किलो से लेकर 5 किलोग्राम तक होते हैं इनके वेट। दुनिया भर में सबसे ज्यादा यूरोपियन खरगोश को पाला जाता है। हम भी खरगोश पालते हैं, वो भी यूरोपियन खरगोश ही होते हैं। ये बात सुन के आप चौंक जाओगे क्योंकि ये 2 किलो का खरगोश एक 9 किलोग्राम कुत्ते के बराबर पानी पीते हैं। धरती पर पालतू खरगोश की लगभग 305 प्रजाति पाए जाते हैं और जंगली खरगोशों की लगभग 13 प्रजाति है। खरगोश की पूरी शरीर में सिर्फ उनके पैरों की तलिया में सिर्फ पसीना निकलते हैं। आमतौर पर हमारे सभी लोगों को पता है खरगोश की लगभग 2 से 4 दांत होते हैं, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है। खरगोश के पास पूरी के पूरी 28 दांत पाए जाते हैं और उनके सामने जो 4 दांत होते हैं पूरे जीवन भर बढ़ते रहते हैं और इसी के कारण कुछ न कुछ खाते रहते हैं और दांत को खींचते रहते हैं ताकि उनके जबड़े को फाड़ न दे। जंगली खरगोश की उम्र के बारे में बात करें तो 1 से 2 साल तक जीवित रहते हैं और इन्हीं में पालतू खरगोश के बारे में बात करें तो 8 से 10 सालों तक जीवित रहते हैं। आपको और एक बात सुनकर बहुत ही हैरान कर देगा क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में एक खरगोश की 18 साल तक उम्र हुई थी, जो कि ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। तो दोस्तों, वीडियो आगे बढ़ने से पहले बता दूं, इस वीडियो को आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जैसे कि इसी तरह वीडियो सबसे पहले आपसे पहुंचा करे। खरगोश के जीवन प्रक्रिया में सबसे पहले नर और मादा की मिलन की प्रक्रिया होते हैं, जैसे कि आप देख ही सकते हैं किस तरह की मिलन की प्रक्रिया करते हैं। ये मिलन की प्रक्रिया लगभग 1 से 1.5 घंटे की होते हैं। एक मादा खरगोश का ही नर के साथ संबंध रखते हैं और इसी तरह मिलन की प्रक्रिया सक्रिय होने के बाद और ये जब पूरी तरह से प्रेग्नेंट हो जाते हैं, ये खरगोश के गर्भकाल के बारे में बात करें तो 30 से 32 दिनों का होते हैं। मादा खरगोश एक ही बार में लगभग 1 से लेकर 7 बच्चे को जन्म देते हैं। जब मादा खरगोश को बच्चे देने का पूरे तरह के समय हो जाते हैं, धीरे धीरे अपने उचित स्थान को ढूंढ लेते हैं। उचित स्थान को ढूंढकर जमीन को खुदाई करने लग जाते हैं, जैसे कि इसके साथ नाखून के वजह से आसानी से गड्ढा खोद लेते हैं। गड्ढे के अंदर जाके धीरे धीरे अपने बाल को उठाकर उसके जगह को मुलायम कर देते हैं और उनके बच्चे को कोई अलग अलग तरीके की प्रॉब्लम ना हो और ठंडे के सामना करना ना पड़े, इसी तरह के कार्य करते हैं। खरगोश की 4 स्टेप होते हैं, जिनमें से न्यूबॉर्न, किट, यंग, एडल्ट, इस तरह की 4 स्टेप होते हैं। और उसके बाद ये मादा खरगोश अपने बच्चे को धरती पर लाते हैं। जब ये बच्चे को जन्म देते हैं तो बिना खालों के जन्म होते हैं और साथ ही इस खरगोश के बच्चे के आंखों भी बंद रहते हैं और इसी तरह साथ ही मम्मी के साथ ही रहते हैं और समय समय के बाद ये मम्मी जाके उन बच्चे को दूध पिलाते हैं और इसी तरह दूध पिलाते पिलाते बच्चे धीरे धीरे बड़े होने लग जाते हैं। और इस तरह बड़े होने के साथ साथ इस बच्चे के नन्हे नन्हे बच्चे जब दो हफ्ते का पूरा हो जाते हैं तब इस नन्हे नन्हे बच्चे के आंखें खोलने लग जाते हैं। साथ ही इस बच्चे के धीरे धीरे बाल भी ज्यादा बड़े होने लग जाते हैं और इनके रंगों के विकास भी होने लग जाते हैं। और इस बच्चे के बढ़ते त्वचा के साथ साथ जब 15 से 20 दिनों का हो जाते हैं तब धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा खाने लग जाते हैं। और खरगोश एक दिन में लगभग 8 से 9 घंटे तक खाना खाते रहते हैं और एक मिनट में 120 बार खाना चबाते रहते हैं। खरगोश घोड़े की तरह उल्टी नहीं कर सकते। और इसी तरह न्यूबॉर्न स्टेप जब खत्म हो जाते हैं किटन अवस्था में आ ही जाते हैं और इनमें धीरे धीरे खाना खाने लग जाते हैं, जिनमें अभी भी नर और मादा की पहचान कराना थोड़ा मुश्किल है। और ये खरगोश धीरे बढ़ती त्वचा के साथ साथ धीरे धीरे बढ़ते जाते हैं। ये खरगोश जब धीरे धीरे दो से ढाई महीने के हो जाते हैं तब ये पूरी तरह से खाना खाने लग जाते हैं और बहुत ही ज्यादा कभी कभार मम्मी का दूध पीते हैं। इस खरगोश का लगभग जब तीन महीने के पूरा हो जाते हैं तब यंगर स्टेज में पहुंच जाते हैं और इसी तरह पूरी तरह से खाना खाने लग जाते हैं और मम्मी का दूध खाना पूरी तरीके से बंद कर देते हैं। और ये खरगोश ज़्यादातर कच्चे चीज़ों को खाना पसंद करते हैं, जैसे कि सब्जियां, गाजर, मूली, इसी तरह चीज़ों को खाना पसंद करते हैं। और ये खरगोश एक ही दिन में आठ घंटे तक सोते हैं और ये तर इस तरह धीरे धीरे रहने के बाद एडल्ट स्टेज में पहुंच जाते हैं, जबकि तीन महीने से साढ़े तीन महीने हो जाते हैं पूरी तरह से एडल्ट के रूप में आ जाते हैं। और अब ये नर और मादा के साथ संबंध रख सकते हैं ताकि ये अपने प्रजनन करने में भाग ले सकते हैं अभी। और इस तरह खरगोश अपने प्रजनन को बरकरार रखते हैं। खरगोश की रफ्तार के बारे में बात करें तो पूरी एक घंटे में सत्तर किलोमीटर तक पर आवर चल सकते हैं। खरगोश जब एडल्ट हो जाते हैं पूरे महीने में एक बार करके बच्चे देते हैं, हर महीने में बच्चे देने लग जाते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक comment शेयर जरूर करना। Thank you for watching. मिलते हैं अगली वीडियो पे।